Hello students, how are you? Welcome to the Hindi class. बच्चों, अपनी हिंदी लिटरेचर की बुक मेघला भाग छह का पाठ ग्यारह सच्ची वीरता निकाल लीजिए और ध्यान पूर्वक आज का सेशन अटेंड कीजिए। बच्चों, हमने पिछली कक्षा में पेज 84, 85 और 86 के डिफिकल्ट वर्ड्स मीनिंग्स और रीडिंग की थी। आज हम पेज 86 और 87 के डिफिकल्ट वर्ड्स मीनिंग्स और रीडिंग करेंगे। आइए एक नजर डालते हैं पेज 86 के डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स और उनकी स्पेलिंग्स पर। पहला शब्द देखिए, कारखाने। कारखाने मीन्स फैक्ट्रीज। अरण्य, अर आधा ण य। बच्चों, यहाँ पर अण के साथ उसकी स्टैंडिंग लाइन नहीं लगी हुई है। अरण्य मीन्स जंगल। अगला स्वतः, आधा स व त के पीछे विसर्ग। स्वतः मीन्स अपने आप। अगला संकल्प, स के ऊपर अंग लगा हुआ है और आधा ल। संकल्प मीन्स प्रण लेना। वीर पुरुष, ब्रेव मैन। कुदरत, नेचर। समस्त, स म आधा स त, समस्त मीन्स सारी। भंडार, भको अंग डकोआर भंडार। दैवीय केंद्र, डिवाइन सोर्स। The को ए व को बड़ी ई य, दैवीय केंद्र, कको ए अंग द्र केंद्र। अचल स्थिर यानी फिक्स्ड। नीति, न को बड़ी ई त को छोटी ई नीति पॉलिसी। इकट्ठा, छोटी ई क ट के नीचे हलंत, ठकुआ इकट्ठा जमा। चिन्ह, च को छोटी ई यहाँ पर ह के नीचे हलंत लगा हुआ है न, चिन्ह निशानी। टिन, ट को छोटी ई न टिन थिन मेटल जिसके बर्तन बनाए जाते हैं। ठंडा, ठकुअंग डकुआ ठंडा। चलिए बच्चों, अब पेज 87 पर चलते हैं। मजाल हिम्मत। वाणी, वकुआ णा को बड़ी ई वाणी आवाज। सर्द, यहाँ पर द के ऊपर रेफ लगा है, सर्द ठंडा। अटल बिना हिले। आध्यात्मिक, अ आधा ध या को आ आधे त को छोटी ई म क। बच्चों, यहाँ छोटी ई की मात्रा बोलने में म पर और लिखने में त पर लगी है। आध्यात्मिक मीन्स स्पिरिचुअल। अभिन्न, अ भ को छोटी ई आधा न न अभिन्न जुड़ा हुआ। विजय जीत।
रंग चढ़ जाना, यह एक हिंदी का मुहावरा है, जिसका मतलब है असर होना। चिरस्थाई, च को छोटी ई र चिर, आधा स थकवा य को बड़ी स्थाई, चिरस्थाई देर तक रहने वाला। सार्थक, यहाँ पर थ के ऊपर रेफ लगा है, सही रूप में। चट्टान, च आधा ट, टकवान, चट्टान, रॉक। दृढ़ता, यहाँ द के पैर में री लगा है, दृढ़ता मीन्स मजबूती। बाहर, ऊपर, सतह, सरफेस। अंतर्मन, अ के ऊपर जो अंग है वो आधे न की साउंड दे रहा है और म के ऊपर रेफ लगा हुआ है, अंतर्मन, आत्मा। चलिए बच्चों, अब पेज 86 पर चलते हैं और शुरू करते हैं रीडिंग। बच्चों, हमने पिछली कक्षा में कवि मंसूर, महाराजा रंजीत सिंह, नेपोलियन जैसे सच्चे बहादुरों और उनकी बहादुरी से जुड़ी अनेक कथाओं के बारे में पढ़ा था। आइए अब आगे की रीडिंग करते हैं। वीरों को बनाने के कारखाने कायम नहीं हो सकते। वे तो देवदार के वृक्षों की तरह जीवन के अरण्य में स्वतः ही पैदा होते हैं और बिना किसी पानी दिए, बिना किसी के दूध पिलाए, बिना किसी के हाथ लगाए तैयार होते हैं और दुनिया के मैदान में अचानक ही सामने आकर खड़े हो जाते हैं। तब वीर पुरुष का दिल सबका दिल हो जाता है, उसका मन सबका मन हो जाता है, उसके विचार सबके विचार हो जाते हैं, उसके संकल्प सबके संकल्प हो जाते हैं, उसका बल सबका बल हो जाता है, वह सबका और सब उसके हो जाते हैं। इस पैरे में बताया गया है कि सच्चे बहादुर कोई फैक्ट्री में नहीं बनाए जाते, वह तो देवदार के वृक्ष की तरह स्वयं पैदा होकर दूसरों को सहारा देने के लिए खड़े हो जाते हैं। उसी प्रकार बहादुरी भी अचानक अंतर्मन से ही पैदा होती है। चलिए अगले पैरे पर चलते हैं। वीर पुरुष का शरीर कुदरत द्वारा बनाए समस्त ताकतों का भंडार है। कुदरत का यह केंद्र हिल नहीं सकता। एक बार सूर्य का चक्र हिल जाए तो हिल जाए, परंतु वीर के दिल में जो दैवीय केंद्र है वह अचल है। कायरों की नीति चाहे विकसित होकर अपने बल को नष्ट करने की हो, मगर वीरों की नीति बल को हर तरह से इकट्ठा करने और बढ़ाने की होती है। यह भी वीरता का एक चिन्ह है।
इस पैरे में बताया गया है, बहादुर अपने समाज की इच्छा पूर्ति करता है, यानी वह समाज में बदलाव लाना चाहता है। बदलाव तो सब लाना चाहते हैं, पर लाने का साहस नहीं कर पाते। इसी तरह सूर्य चाहे अपनी दिशा से हिल जाए, पर बहादुरों की आंतरिक दैवीय शक्ति को कोई नहीं हिला सकता। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह वीर क्या जो टिन के बर्तन की तरह झट से गर्म ठंडा हो जाता है। सदियों नीचे आग जलती रहे तो भी शायद ही गर्म हो, और हजारों वर्ष बर्फ उस पर जमती रहे तो भी। क्या मजाल जो उसकी वाणी तक ठंडी हो, उसे खुद गर्म और सर्द होने से क्या मतलब। सत्य की सदा जीत होती है, यह भी वीरता का ही प्रतीक है। विजय वहीं होती है जहां पवित्रता और प्रेम है। दुनिया धर्म और अटल आध्यात्मिक नियमों पर खड़ी है। जो अपने आप को उन नियमों के साथ अभिन्न करके रहता है, उसी की विजय होती है। इस पैरे पे बताया गया है कि वीरता के गुण जितनी जल्दी पैदा होते हैं उतने ही जल्दी समाप्त भी हो जाते हैं, लेकिन एक सच्चा वीर बहादुर हमेशा अपने मार्ग पर डटा रहता है, हमेशा उसी की ही जीत होती है। जब कभी हम वीरों का हाल सुनते हैं, तब हमारे अंदर भी वीरता की लहरें उठने लगती हैं और वीरता का रंग भी चढ़ जाता है, परंतु प्रायः वह चिरस्थायी नहीं होती। इसका मुख्य कारण यह है कि हम सबको केवल दिखाने के लिए वीर बनना चाहते हैं, न कि सार्थक रूप में। इसलिए टिन के बर्तन का स्वभाव छोड़कर अपने जीवन के केंद्र में निवास करना चाहिए और सच्चाई की चट्टान पर दृढ़ता से खड़े होना चाहिए। बाहर की सतह छोड़कर अंतर्मन की तहों में घुसना चाहिए, तभी जीवन में नए रंग खिलेंगे। बच्चों, इस पैरे में बताया गया है कि वीरों की कथाएं, कहानियां सुनकर हमारे अंदर भी बहादुरी का बीज पैदा हो जाता है, लेकिन यह जीवन में स्थायी नहीं रहता। इसलिए हमें ऊपरी दिखावा छोड़कर सच्चाई के रास्ते पर चलना चाहिए और जीवन की गहराई को समझना चाहिए। तो बच्चों, इस पाठ को परीक्षा की दृष्टि से पढ़ाना हमारा उद्देश्य नहीं, बल्कि इसका आत्मसात करवाना भी हमारा उद्देश्य रहा है। आशा करती हूँ कि आपको इस पाठ की समझ आ गई होगी, लेकिन कम से कम आपने इस पाठ को दो बार पढ़ना है और साथ ही इसके डिफिकल्ट वर्ड्स मीनिंग और स्पेलिंग्स को याद करना नहीं भूलना है। चलिए बच्चों, अब शब्द ज्ञान पर चलते हैं और कठिन शब्दों के अर्थ जानकर उनसे वाक्य बनाना सीखते हैं। बच्चों, यह वाक्य मैं आपको आपकी सुविधा के लिए बता रही हूँ। आप इन शब्दों से अन्य वाक्य भी बना सकते हैं।
पहला शब्द देखिए, वार्तालाप। वार्तालाप मीन्स बहस या बातचीत। वाक्य देखिए, रमन के माता पिता आपस में वार्तालाप कर रहे थे। अगला, बागी विद्रोही। बच्चों, यहाँ द के पैर में पदेन लगा हुआ है। वाक्य देखिए, बागी को फांसी की सजा सुनाई गई। अगला, हद सीमा। सको बड़ी मकुआ सीमा। वाक्य, कभी अपनी बोलने की हद पार मत करो। शहनशाह मीन्स राजा। वाक्य देखिए, शहनशाह ने प्रजा की भलाई के लिए कई कार्य किए। काफिर सिरफिरा। वाक्य, बादशाह ने काफिर को बंदी बना लिया। अगला, अटक। अटक मीन्स नदी। गंगा एक पवित्र अटक है। अगला, विरक्त। विरक्त मीन्स भोग विलास से दूर रहने वाला। वाक्य देखिए, साधु विरक्त जीवन जीते हैं। अगला, स्वतः, अपने आप। बच्चों ने स्वतः कविता लिखी। अगला शब्द, कुदरत। कुदरत मीन्स ईश्वर। कुदरत कई रंग बदलती रहती है। अगला, अटल, बिना हिले। वाक्य, अपनी बात पर अटल रहो। अगला शब्द, चिरस्थायी, मीनिंग देर तक रहने वाला। वाक्य, मानव जीवन चिरस्थायी नहीं है। अंतर्मन यानी भीतरी मन। वाक्य देखिए, अपने अंतर मन को शुद्ध रखो। चलिए अब अगली लाइन में चलते हैं। तिरस्कार मीन्स अपमान। गरीबों का तिरस्कार मत करो। गुलाम, दास। वाक्य देखिए, भारत 200 वर्षों तक अंग्रेजों का गुलाम रहा। निमित्त मीन्स हेतु या के लिए। वाक्य देखिए, आत्मा की शुद्धि के निमित्त हमें पाठ पूजा करनी चाहिए। अगला, खुदा। खुदा मीन्स ईश्वर। खुदा सबका भला करते हैं। अगला, मर्द। मर्द मीन्स आदमी। वाक्य देखिए, मर्द रोज कारखाने में काम करने जाता था। अगला शब्द, अंतः प्रेरणा, आत्मा की आवाज। वाक्य, अंतः प्रेरणा की आवाज सुनो। अगला, अरण्य मीन्स जंगल। अरण्य जानवरों का घर होता है। अगला शब्द, संकल्प मीन्स दृढ़ निश्चय। वाक्य, रोहन ने सिपाही बनने का संकल्प किया।
अगला शब्द अचल स्थिर। वाक्य, हिमालय पर्वत भारत की उत्तर दिशा में अचल है। अगला, लहरें उमंगे। वाक्य देखिए, त्योहार आने पर बच्चों के मन में खुशी की लहरें उठने लगती हैं। अगला, दृढ़ता। दृढ़ता मीन्स मजबूती। वाक्य, ट्रैफिक नियमों का दृढ़ता से पालन करना चाहिए। चलिए बच्चों, अब पेज 88 पर चलते हैं। वर्तनी ज्ञान। वर्तनी मीन्स स्पेलिंग्स, यानी शब्दों को सही रूप में लिखना। बच्चों, किसी भी शब्द को लिखने के दो रूप होते हैं, मानक रूप और प्रचलित रूप। जैसे पहला शब्द देखिए केंद्र। यहाँ पर मानक रूप में आधा न अनुस्वार लगाकर लिखा गया है, जबकि प्रचलित रूप में वह आधा न लगाकर लिखा जाता है। इसी तरह अगला शब्द अहम, यहाँ पर आधा म मानक रूप में अनुस्वार बनाकर लिखते हैं, जबकि प्रचलित रूप में म के नीचे हलंत लगाकर लिखा जाता है। इसी तरह असंभव में आधा म अनुस्वार बना हुआ है और प्रचलित रूप में आधा म लगाया जाता है। इसी तरह द्वारा, द के पैर में पदेन वकुआ रकुआ द्वारा, और प्रचलित रूप में द के पैर में व आ रकुआ द्वारा, इस तरह लिखा जाता है। इसी तरह इकट्ठा, इकट्ठा में ट के नीचे हलंत लगा हुआ है, जबकि प्रचलित रूप में ट के नीचे ठ और आ लगाकर लिखा गया है। अगला ठंडा, ठंडा में ठ को अंग डकुआ ठंडा, जबकि प्रचलित रूप ठ आधा ण डकुआ ठंडा। इसी तरह चट्टान, चट्टान में को मानक रूप में आधा ट लगाकर लिखा जाता है, जबकि प्रचलित रूप में ट के नीचे ट आ न चट्टान लगाकर लिखा जाता है। चलिए अगली पंक्ति में चलते हैं। बंदूक, यहाँ पर आधा न अनुस्वार बना हुआ है, जबकि प्रचलित रूप में आधा न लगा हुआ है। युद्ध, य को छोटा उ, द के पैर में हलंत ध युद्ध, प्रचलित रूप में द के पैर में ध लिखा जाता है, युद्ध। अगला बुद्ध, द को हलंत लगा हुआ है, जबकि प्रचलित रूप में द के पैर में ध, बुद्ध। भंडार, भकोअंग डकवार भंडार, प्रचलित रूप भ आधा ण डकवार भंडार। चिन्ह, चको छोटी ई आधा ह न चिन्ह, यहाँ ह के नीचे हलंत लगा हुआ है, जबकि प्रचलित रूप में ह के पैर में न लगा हुआ है, चिन्ह। अंदर, अ के ऊपर अंग दर अंदर, जबकि प्रचलित रूप में अ आधा न दर अंदर लिखते हैं।
बच्चों, आज की कक्षा में पढ़ाए गए कार्य की आपने अच्छे से दोहराई करनी है। कठिन शब्द, अर्थ और वाक्यों को कॉपी पर लिखना है। हम अगली कक्षा में इसकी बैक एक्सरसाइज पर चर्चा करेंगे। Till then, good bye.